भारतिय जनता पार्टी के मुख्य प्रवक्ता इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं अड़ोकेट सुनील से टीजी सबसे पहले तो आज आपने पत्रकार वारता की है आपका क्या संदेश रहेगा क्योंकि आज के दिन हमने देखा कि कॉंग्रेस की तरफ से पत्रकार वारता हुई और उन्होंने एक इल्जाम लगाया है कि पिछले दस सालों में जब से भारतिय जनता पार्टी जमुकश्मीर में रही है तो आप कहा सकते हैं कि सेंट्रल गावर्मेंट की शासन ही था तो उस शासन काल में जिस कदर हमने नोक्रियां क्रियेट की हैं और जिस तरह से पद बरे हैं तक्रीबन 40,000 बंदों को नोक्रियां जो हो मिली हैं जमुकश्मीर में 12 जन्ता पार्टी ने अपने संकल पत्र में जिसको बनिफेस्टो कहते हैं उसमें लिखा है कि हम 5 लाक नोक्रियां पंड़त प्रेमनाद दोगराजी के नाम के ओपर एक योजना चला कि जिसमें 5 लाक नोक्रियां जो हैं वो क्रियेट करेंगे जम्मुकश्मीर के जन्ता के लिए अगर कांगर्स को पिछले 10 साल में हुए हुए काम नहीं दिखते तो कांगर्स को अपने चश्ष्मा बदलना चाहिए जिस हालत में आप जम्मू कश्मीर को छोड़के गए थे और आज जम्मू कश्मीर के हालत देखो आपके नेतागन आज आके कश्मीर में सहज तरीके से गूम फिर रहे हैं बजारों में जाते हैं लाल चोक में जाते हो आप लोग आप लोगो आपे खाना भी खाओगे, कुल्फियां भी खाओगे, बाकी लोगों से भी मिलोगे कोई डर का मोहल नहीं है रही राहूल गांदी जी जब यातरा लेके आये थे पारलिमेंटरी एलेक्शन से पहले तो स्री नगर में हर जगा पे घुमे थे वो उसको कोई रोक टोक नहीं थी ये तब हो पाया है कि बारती जनता पार्टी ने जम्मू कश्मीर में काम किया है और आतंक वाद को खतम किया है जम्मू कश्मीर में आतंक वाद को खतम करना सबसे ज़्यादा जरूरी था उसके बाद जो विकास के कारे भारती जन्ता पार्टी ने किये आज नेशनल कांफरेंस और कांगरस की बात करो आप पीडिपी की बात करो या यह जो नई अंजीनियर रशीद की डिस्पंसेशन आ गई है यह कश्मीर में वापस गोली लाना चाहते हैं यह कश्मीर में वापस पत्खर बाजी लाना चाहते हैं और भारती जन्ता पार्टी कश्मीर में रेल लेके जाना चाहते है भारती जन्ता पार्टी कश्मीर में नेशनल हाईवेज बनाना चाहते है ताकि लोगों की जिंदगी को असानी मिले अब लोगों को ये डिसाइड करना है कि क्या कश्मीर में गोली की वापसी चाहिए या कश्मीर में ट्रेन चलनी चाहिए बुलर चलनी चाहिए या बुलर ट्रेन चलनी चाहिए सर आप कश्मीर की बात करें आप पिछले दिनों जो आतंगवाद की घटाने की बात करें कि हुआ है पर दूसरी तरफ ये सुनने को मिला है कि जो कश्मीरी पंड़त समाज है उनका कहना है कि भारतिय जनता पार्टी जो है वो टेररिजम को नॉमलाइज करने की कोशिश कर रह है कि आप खुले तोर के उपर आतंगवाद से लड़ सकते हो जिनके हाथ कले बंदे हुए थे सतर परसंट से ज़्यादा गिरावट आना मिलिटेंसी में इस बात का सबूत है कि आप जो सेन्यबल हैं वो बेहतर काम कर रहे हैं पाकिस्तान से आतंगवादी अंदर नहीं बे सकता हूं कुछ भी लेकिन नेशनल कानफरेंस पीडीपी और यह जो अवामी यह जो इंजिनर रिशीद की पार्टी है आप लोगों के तार तो वहीं से चलते हैं आप पाकिस्तान को कह दो कि आतंगवादियों को बेजना बंद कर दे इंजिनर राशिद से याद आया कि हाल ही में जब उनकी बेल हुई है उसके बाद उनने बाहर आते ही बयान दिया है कि ये मोदी का कश्मीर नहीं होगा मोदी का जमू कश्मीर नहीं होगा ये इंजिनर राशिद का कश्मीर होगा उस पे आपका क्या जवाब है देखें ये जमू कश्मीर मोदी का जमू कश्मीर ह और आने वाले काल में भी ये मोधी का ही जमू कश्मीर रहेगा ये कभी भी जीनिय रशीद का या उमर अब्दुल्ला का ये या किसी वानी का या पीडिवी की मुफ्ती का किसी और का कश्मीर नहीं बने बना कश्मीर ने अब शांती देख ली है शांती का टेस्ट करने के बा आपसे रहेगा कि जिस प्रकार कांग्रेस के तरफ से एक के बाद एक वार किये जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि यह जो पार्टी है भारतिय जनता पार्टी यह सिर्फ बाते करती है वादों पे खरी नहीं उतरती है बार बार कहते हैं कि रोजगार देंगे ये देंगे वो देंगे पर देते नहीं उस पे आपका एक जवाब कहा रहेगा आफ़ी सवाब कांग्रेस के जितने वार हैं सारे खोकले हैं धार है नहीं सिर्फ बात करने के लिए वार करते हैं वादे निबाने की बात करें तो भारतिय जनता पार्टी ने परलिमेंटरी एलेक्शन दोजार चोदा में जितने हमने वादे किये थे 95% बादे उसमें से निबाए थे सिर्फ फ्री पिर्स क्यों ने मिल पाए नाइनटीन के जितने हमने वादे किये थे उसमें 97% बादे बातिय जनता पार्टी की गवर्मेंट ने पूरे किये थे बातिय जनता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है कि अगर वो संकल पत्र निकालती है तो उस संकल पत्र का पूर्णता पालन होता है 100% के करीब हम उसका बालन करते हैं आदमी पार्टी ने वादे बड़े कर दिये पंजाब में लेकिन पूरा तो कुछ नहीं हुआ आज हिमाचल जो है वो कंगाली के द्वार पे खड़ा है हिमाचल में इंपलाईज को गर्वर्मेंट के इंपलाईज को तनखा देने के पैसे नहीं है जब तक आप लोगों के पास रोड मैप नहीं हो जब आप वादा करते हो तो उस वादे को निबाने के लिए आपको रोड मैप भी चाहिए यह किसी के पास रोड मैप नहीं है सिर्फ भारती जनता पार्टी के ही पास रोड मैप है जिससे हम लोगों के लिए काम कर सकते हैं अपने राय हमारे कॉमेंट सेक्शन में जरूर व्यक्त कीजेगा अफिल हाल के लिए मुझे जीजे जाज़त साक्शी साहनी के साथ सेवाराम की रिपोर्ट अर्थ न्यूस जम्मू